अमित, अगर इस पूरे 2020 वर्ल्ड कप की अलग अलग टीमों को, अलग अलग स्क्वाड्स को हम देखें तो आप Spin टैलेंट के हिसाब से किस टीम को Top 3 में रेट करेंगे, किसके पास बेस्ट है इस समय?
I think I go for India first, क्योंकि इंडिया के पास टॉप क्लास के तीन स्पिनर हैं, जो मुझे लगता है कि अश्विन ने भी इतनी अच्छी परफॉर्म करी है पिछले, बट uh, अभी सीजन इतना नहीं अच्छा करे, क्योंकि जिस तरह से भज्जी पा ने बोला, लोग उस, उनके अगेंस्ट वही कर रहे हैं जो भज्जी पा ने बोला कि सिंगल डबल ले रहे हैं, उनको विकेट नहीं दे रहे हैं। तो ऐसे बॉलर को जब विकेट नहीं मिलती ना तो हमें लगता है कि यार अच्छा नहीं कर रहा है, क्योंकि ये बॉलर विकेट टेकर बॉलर होते हैं ज़्यादातर। जैसे राशिद खान की मैं मानूंगा कि एक अफगानिस्तान एक ऐसी टीम है जहाँ की जिनके पास मिस्ट्री स्पिनर्स हैं, तो दो ये टीम हो गई। और तीसरी मैं कहूँगा कि I think Pakistan इतने मिस्ट्री बॉलर नहीं है, बट उनके पास एक्सपीरियंस बहुत है टी ट्वेंटी का खेलने का, और सारे अच्छे बॉलर्स को बॉल डालते, बैट्समैन को बॉल डालते हैं, सॉरी माफ़ करना, क्योंकि जो जितने भी एशियंस प्लेयर होते हैं मुझे लगता है कि वो सबसे बेस्ट प्लेयर होते हैं स्पिनर्स के अगेंस्ट। तो उनके पास मिस्ट्री तो नहीं है, बट एक्सपीरियंस बहुत है, किस टाइम पे कैसी बॉल डालनी है, किस बैट्समैन को कहाँ पे डालना है। और जिस तरह भज्जी पा ने ऑलरेडी मेंशन मेंशन किया कि किस तरह का माइंडसेट होना चाहिए उस टाइम पे, कि जब आप प्रेशर में हैं कि उस टाइम क्या बॉलिंग करनी है, विकेट कैसे बिहेव कर रही है, कैसे विकेट लेना है, कैसे अगर आपको बैट्समैन जिस तरह से भज्जी पा ने कहा कि चक्रवर्ती की बात, लेकिन उनको सिंगल डबल विकेट नहीं दे रहे हैं, तो उस टाइम पे कैसे बॉल डालनी है, तो वो स्ट्रेटजीज बहुत ज़्यादा लोगों ने कर रखी है। तो मैं इन तीन टीमों को मैं कहूँगा कि इनके पास बेस्ट स्पिनर्स हैं और ये आने वाले टाइम पे देखेंगे ये टीमें अच्छा करेंगी दुबई में, मेरे को लगता है।
प्रज्ञा?
जी, मुझे बाय फार लगता है इंडियन टीम की जो Spin अटैक है सबसे बेस्ट है। मैं सेकंड थर्ड फोर्थ पे जाना नहीं चाहूँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। वो इसलिए है क्योंकि जो स्ट्रक्चर हमारा बनाया गया है अभी, जो पहले हम बात करते थे ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट की, इंग्लैंड क्रिकेट की, अब वो इंडिया में चल रहा है, वो वेव इंडिया का है। आप देखेंगे डोमेस्टिक स्ट्रक्चर कैसा है। भज्जीपा, इसलिए हम उनके बारे में बार बार बात करते हैं क्योंकि सीनियर मोस्ट क्रिकेटर है हम तीनों के बीच। तो जब ये खेल रहे थे अंडर 19 या शुरुआत खेल रहे थे तो इतना ज़्यादा दौरा नहीं कर रहे थे, लेकिन अभी मतलब इंटरनेशनल मतलब दूसरे कंट्री की बात कर रहा हूँ मैं, अगर आप देखें अभी अंडर 19 टीम काफ़ी सारे कंट्रीज को जाती है, सेना कंट्रीज को जाती है खेलने के लिए। आप अगर देखें इंडिया ए टीम जाती है तो वो डोमेस्टिक स्ट्रक्चर हो गया। और इंडिया का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि वर्ल्ड का बेस्ट लीग जो है वो हम खेल रहे हैं, it is as good as international cricket. तो इसीलिए हमारे पास जो पूल बना है वो बहुत तगड़ा बन गया है। तो हम काफ़ी सारे प्लेयर ना होते हुए भी, इंजरीज या सम अदर कंसर्न होते हुए भी हमने बड़े-बड़े टीम को हराया है। तो उसका बड़ा रीज़न ये है कि हमारा जो स्ट्रक्चर है वो बड़ा इंप्रूव हो रहा है एंड I am proud कि ये हो रहा है।
और इसमें एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा, क्योंकि ये तीनों टीम यहाँ पे यूएई में क्रिकेट खेलती हैं तो उनको विकेट का, ग्राउंड का बहुत अच्छे से आइडिया है, तो मुझे लगता है कि ये टीमें हमेशा थोड़ा उनको विलेज रहेगी यहाँ पे।
मुझे आपका, आपकी टॉप तीन Spin टीमें कौन सी होंगी, किसका best attack?
Best attack I think India के पास डेफिनेटली बहुत अच्छे स्पिनर्स हैं। uh, हालांकि ले बहुत ज़्यादा ले लिए थे, पांच स्पिनर ले लिए थे। टीए की टीम में मुझे लगा था कि शायद uh, जो टूर्नामेंट है वो चेन्नई में शिफ्ट हो गया, क्योंकि चेन्नई की पिच जो है वो काफ़ी घूमती है।
अक्षर पटेल जो रहे, जो नहीं फिर स्क्वाड में रहे, चहर, हाँ।
हाँ, अब नहीं रहे। ये बहुत अच्छा मूव हुआ है कि शार्दुल जो है वो टीम में आ गए हैं और चार स्पिनर बहुत ही बढ़िया स्पिनर है इंडिया के पास जो अपने दम पे मैच जिता सकते हैं। वरुण है सबसे बढ़िया बॉलर, जो मैं कहूँगा हुक्म का इक्का होने वाले हैं भारत को। अगर ये टूर्नामेंट में आगे जाना है तो हुक्म का इक्का मेरा स्पिनरों में वो रहेंगे। साथ में रविंद्र जडेजा, आर अश्विन, हमें पता है कि काफ़ी सालों से क्रिकेट खेल रहे हैं और उनके साथ साथ चाहर, चाहर राइट, हाँ, राहुल चाहर, राहुल चाहर राइट, चाहर, माफ़ करना, मुंबई इंडियन के प्लेयर हैं, तो वो भी बड़े अच्छे बॉलर हैं। उनके अलावा जैसे मिश्रा ने कहा है कि अफगानिस्तान के पास वो Spin बॉलिंग है तगड़ी वाली, राशिद खान, मुजीब और नाबी, ये तीनों बहुत अच्छे बॉलर हैं, पर उनके पास शायद मुझे लगता है वो बैटिंग उतनी अच्छी नहीं है कि वो डेढ़ सौ, एक सौ साठ जो है वो हर बार बना पाएँ, क्योंकि 160 रन अगर आप बना दोगे शारजा जैसी विकेट पे या फिर दुबई जैसी विकेट पे, तो फिर ये इनके बॉलर भी बहुत कारगर साबित हो सकते हैं। तीसरी टीम मुझे पता नहीं है कि बाकी, बाकी किसी टीमों के पास कोई इतनी Spin है जो वो लेके आए हुए हैं, पर ये दो टीमें तो definitely India and Afghanistan probably are the best.